हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल Fahima Studio में। दोस्तों, आज स्मार्टफोन का डिस्प्ले का जो लाइट का प्रॉब्लम होते हैं उसका फुल solution लेके आया हूं। दोस्तों, इस Video को फुल देखिएगा, चाहे इस कीपैड फ़ोन हो या एंड्रॉयड फ़ोन। दोस्तों, जो लाइट का प्रॉब्लम होते हैं, समझ लिए ये लाइट का सेक्शन पूरा ख़राब है, या तो फिर रिमूव है, या तो फिर रिफरिंग करने की लायक ही ना, ना रहे। फिर भी आप इस Video को देख के आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन का डिस्प्ले लाइट का प्रॉब्लम का solution कर सकते हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा बात ना करते हुए Video को पहले शुरू करते हैं हम। तो दोस्तों, ये जो दो बैटरी और एक एलईडी लाइट है, इस लाइट का वोल्ट 3.6 है और इस बैटरी का 3.7 से 4.2 आउटपुट होता है। तो दोस्तों, एक बॉल को जलाने के लिए ये काफ़ी है। तो जो कीपैड फ़ोन में चार एलईडी बल्ब लगा रहते हैं, तो इसमें जो कनेक्शन क्या रहते हैं वो माइनस से माइनस, माइनस से माइनस और प्लस से प्लस इस तरह से रहते हैं। इसके इसीलिए इसका जो वोल्ट ज़्यादा चाहिए वो नहीं चाहिए, क्योंकि जितना है उतना ही रहता है। इसको पैरेलल कनेक्शन कहते हैं। और एंड्रॉयड में जो अभी एलईडी रहते हैं, इसका कनेक्शन कुछ इस तरह से किया हुआ रहते हैं, प्लस से माइनस, माइनस से प्लस, प्लस से माइनस। दोस्तों समझ लीजिए, एक एलईडी में अगर साढ़े तीन वोल्ट का एलईडी बल्ब है, अगर दो लगा दिए इस तरह से सीरीज करके तो वो सात हो गए, मतलब वो जोड़ता जाएंगे, प्लस होते जाएंगे। यहाँ अगर नौ बॉल है तो कम से कम बत्तीस तैंतीस वोल्ट की ज़रूरत होगा इसको जलाने के लिए। बैटरी में जो वोल्ट है वो 3.7 है। इस तरह से अगर कनेक्शन है तो आप 3.7 से इसको जला नहीं सकते, क्योंकि इसका वोल्ट डबल हो चुका है और आपका लाइट सेक्शन भी ख़राब है। तो आप इस Video को फुल देखिए, मैं इसका फुल डिटेल्स आपको देंगे। ये लाइट सेक्शन है दोस्तों एक मदरबोर्ड का, और ये दूसरे मदरबोर्ड का लाइट सेक्शन है। तो आप इस लाइट सेक्शन को पहचानने के लिए देखिए दोस्तों, ये लाइट आईसी और ये रेक्टिफाइड डायोड है और ये कॉयल है। दोस्तों, हर लाइट सेक्शन में ये कॉयल रहते हैं और ये एक कैपेसिटर है। और हमें इस चार कंपोनेंट को चाहिए किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन का लाइट को बनाने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आईसी को रिमूव करने से पहले इस डॉट को आपको देखना है और बीच में जो दो पिन है इनमें से एक ग्राउंड होता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, ये ग्राउंड है जिस तरफ मेरा डॉट है और जिस तरफ ग्राउंड रहेंगे उसका उल्टा तरफ ही प्लस का लाइन रहेंगे। ये एक नंबर पिन होगा दोस्तों। तो दोस्तों, ये दो नंबर जो पिन है इसमें से आउटपुट होगा थर्टी पॉइंट थर्टी से वोल्ट के ऊपर और ये तीन नंबर पिन ऑन ऑफ का स्विच होता है, इसमें वन पॉइंट फाइव वोल्ट होते हैं दोस्तों। और ये दो पिन एक रेजिस्टेंस के थ्रू ग्राउंड होते हैं दोस्तों। तो मैं इसको ड्रॉ करके और प्रैक्टिकल काम करके आपको दिखाएंगे कि इसमें किस तरह से काम करते हैं और मैं एक एलईडी बल्ब को भी जला कर दिखाए दिखाएंगे। तो दोस्तों, मैं इससे इन चार कंपोनेंट को एक पेपर के ऊपर थोड़ा गम लगा के चिपका लेता हूँ ताकि जंपर करने में आसान हो। दोस्तों, किसी भी फ़ोन का जो डिस्प्ले का जो एलसीडी लाइट जलते हैं उनके लिए ये चार कंपोनेंट ज़रूरी है और उसको पहचानने के लिए इस आईसी के पास एक कॉयल रहते हैं दोस्तों और एक रेक्टिफायर और एक कैपेसिटर। और इन चार कंपोनेंट से ही आप किसी भी फ़ोन का डिस्प्ले लाइट की solution कर सकते हैं। आज मैं एक पेपर के ऊपर इसको जंपर करके 3.7 वोल्ट मतलब मोबाइल की एक बैटरी से आपको three point sorry thirty volt के ऊपर आउटपुट करके दिखाएंगे इस चार कंपोनेंट से। तो मैं जो अभी साइड में आपको वीडियो दिखा रहा हूँ, बना रहा हूँ, आप इस वीडियो को फॉलो मत कीजिए, जो मैं स्क्रीन पे ड्रॉ करके दिखाएंगे आप उसी को फॉलो कीजिए। तो दोस्तों, एक नंबर पिन से सीधा जंपर करेंगे हम कॉयल की एक तरफ, जैसे आप देख सकते हैं। दोस्तों, इस इस वीडियो को आप गौर से देखिए ताकि आपको दोबारा किसी लाइट सेक्शन के लिए, लाइट के काम प्रॉब्लम के लिए आपको यूट्यूब में सर्च ना करना पड़े। दोस्तों, मैं इसका फुल solution आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप किसी भी स्मार्टफोन का लाइट सेक्शन खुद बना सकते हैं।
और एक बात दोस्तों, जो जिस फ़ोन में लाइट सेक्शन का जगह का कुछ प्रॉब्लम है, जंपर करने से या तो फिर कुछ रिमूव हो जाते हैं या तो फिर शॉर्ट हो जाते हैं, आप उसी में भी ये सारे कंपोनेंट निकाल के आप खुद किसी जगह पे एक गम से चिपका के इस तरह से जंपर करके भी लाइट सेक्शन बना सकते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं, मैं जो वीडियो में जो जहाँ जहाँ जंपर दे रहा हूँ वही आपको ड्रॉ करके स्क्रीन पे बड़ा करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। आप उसको गौर कीजिए और समझने की कोशिश कीजिए जो मैंने बता रहा हूँ। दोस्तों इस रेक्टिफायर से आउटपुट होगा, बैटरी में जो चार्ज 3.7 से 4.2 वोल्ट आउटपुट होते हैं दोस्तों, और उसी में आउटपुट आपको 30 वोल्ट से 30 से लेके कम से कम 50 तक आप बना सकते हैं सिर्फ इस चार कंपोनेंट से। तो मैं इसको बना रहा हूँ। ये चार नंबर पिन से कवर कॉयल की इस तरफ मैं अभी जंपर कर रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों जो पहले का फ़ोन आते हैं आते थे कीपैड फ़ोन में आपको तीन से चार एलईडी बल्ब मिल जाएंगे, लेकिन उसमें हाई वोल्टेज की ज़रूरत नहीं होती दोस्तों, क्योंकि उस वो पैरेलल में कनेक्शन हुआ रहते हैं, इसीलिए उसका हाई वोल्टेज नहीं चाहते चाहिए। अगर वो चार बॉल सीरीज कनेक्शन में रखेंगे तो उसका वोल्ट आ जाएंगे साढ़े तीन से सात, सात से चौदह, चौदह वोल्ट आ जाएंगे दोस्तों। तब इस बै मोबाइल की बैटरी में उतना ताकत नहीं होते हैं जो उसको जला सके। तो अभी जो स्मार्टफोन आ रहा है दोस्तों, इसमें सीरीज किया हुआ रहते हैं, इसीलिए 3.7 से बैटरी से आपको ये वोल्ट जो इनपुट हो, आउटपुट होते हैं उसमें ये एलईडी बल्ब नहीं जलते हैं। तो इसी को हाई वोल्टेज करने के लिए ये चार कंपोनेंट की ज़रूरत होती है दोस्तों। और मैं जिस तरह से ड्रॉ कर रहा हूँ आप उसी तरह से आप चेक भी कर सकते हैं जो कंपोनेंट ख़राब है, या तो फिर आप जंपर भी कर सकते हैं, या तो फिर चेंज भी कर सकते हैं। ये जो बीच वाला पॉइंट है दोस्तों, इसी में से ही आउटपुट आएंगे। एक नंबर पिन से इनपुट होगा और कॉयल की माध्यम से चार नंबर पिन में कनेक्ट किया हुआ होगा और पाँच नंबर और छः नंबर पिन ग्राउंड है दोस्तों। और ये जो बीच का जो पिन है इसमें आउटपुट होगा थर्टी वोल्ट के ऊपर।
तो दोस्तों मैंने ये भी जंपर कर दिए। और जो तीन नंबर पिन बचा है दोस्तों, इस पिन का काम होता है ऑन ऑफ का काम होता है इसका। इस पिन में 1.5 वोल्ट आएंगे सीपीयू से। जब आप पावर बटन चापते हैं तो इसमें 1.5 वोल्ट आते हैं दोस्तों, तब जाके ये लाइट ऐसी काम करना चालू करते हैं। दोस्तों दोबारा जब पावर बटन को चापेंगे, इसका जो डिस्प्ले का लाइट जो चला जाते हैं वो सिर्फ ये तीन नंबर पिन का 1.5 वोल्ट हट जाते हैं तभी इसका लाइट चला जाता है। जब तक उसमें 1.5 वोल्ट रहेगा तब तक डिस्प्ले में आपको लाइट दिखाई देगा। सिर्फ इतना ही काम होता है दोस्तों ये तीन नंबर पिन का। और आप किसी भी फ़ोन का जो समझ लिए किसी बोर्ड में पूरा जगह ख़त्म है, फिर भी आपको ये तो जंपर आप कहीं से भी बैठा सकता है, कहीं भी, भी बैठा देंगे। इस तरह से जंपर करके आपका प्रॉब्लम होगा। सिर्फ थ्री वन पॉइंट फाइव का वोल्ट जो तीन नंबर पिन पे लगेंगे, सिर्फ उसको ढूंढ के आपको जंपर करना है बोर्ड से, सिर्फ बोर्ड से वन पॉइंट फाइव वोल्ट। अगर आपको ना मिले तो आप डिस्प्ले का लाइन को चेक कीजिएगा। जब डिस्प्ले में ग्राफिक आएगा तब किसी एक पिन में आपको वन पॉइंट फाइव वोल्ट मिल जाएंगे, और जब ग्राफिक चला जाएगा तब उसमें से वोल्ट वन पॉइंट फाइव वोल्ट भी चला जाएगा। आप किसी डिस्प्ले का पत्ते से या कनेक्टर से ले सकते हैं। अगर चार्जर लाइट आईसी की जगह से आप ले सकते हैं तो अच्छा है, क्योंकि ये, ये लाइट आईसी लाइट को जलने के लिए सिर्फ इस आईसी को ऑन होना ज़रूर है, लेकिन उसको ऑन करने के लिए आपको तीन नंबर पिन पे वन पॉइंट फाइव वोल्ट देना भी ज़रूरी है, और उसको बंद करने के लिए वो से वहाँ से वन पॉइंट फाइव वोल्ट काट होना भी ज़रूरी है दोस्तों। दोस्तों मेरा जंपर पूरा हो चुका है। मैं अब बैटरी को कनेक्ट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। और आपको एक जंपर लगाना है दो नंबर पिन से रेक्टिफायर की इस तरफ से। तो दोस्तों मेरा जंपर हो चुका है पूरा। अब आउटपुट तीन नंबर पिन पे वन पॉइंट फाइव वोल्ट लगाएंगे दोस्तों। वो तो मैं ये देख रहे हैं आप, ये दो वायर, ये इस वायर पे हम लगाएंगे। ये डीसी पावर सप्लाई का वायर है दोस्तों। मैं इसको पहले चेक कर लेता हूँ ये अब सही वोल्ट आया कि नहीं।
ये देखिए इनपुट हो चुका है 3.6 वोल्ट। और वो ये जो डीसी पावर सप्लाई का दो वायर है दोस्तों, मैं इनमें से 1.5 वोल्ट तीन नंबर पिन में दूंगा। तो मैं इसको भी चेक कर लेता हूँ इसमें कितना वोल्ट है अभी। देखिए दोस्तों ये 4 वोल्ट है, इसको थोड़ा कम करना पड़ेगा। ये देखिए ये डीसी पावर सप्लाई में 1.5 वोल्ट आ चुका है। तो मैं यहाँ ग्राउंड को सीधा डीसी पावर सप्लाई से जोड़ दूंगा, यहाँ जंपर कर दूंगा क्योंकि पकड़ने में दिक्कत होगा दोस्तों, इसलिए मैं सीधा इसको जंपर ही कर देता हूँ। दोस्तों मोबाइल में जितना भी आईसी है, लाइट आईसी, चार्जर आईसी और जितना भी आईसी है, और पहले का मोबाइल में जितना भी आईसी था, सारे मोबाइल को, मोबाइल का आईसी को स्टार्ट करने के लिए कुछ तो वोल्ट ज़रूर चाहिए। जैसे फ़ोन को ऑन होने में पावर की में कुछ वोल्टेज चाहिए, उसी तरह हर आईसी को ऑन होने में भी कुछ वोल्टेज चाहिए। और वो वोल्टेज सीपीयू से सीधा आते हैं दोस्तों, क्योंकि सीपीयू किसको कितना चाहिए उतना उसको इनपुट करते हैं। तो मैंने इसको जंपर कर दिए। अब इसको ऑन करके चेक करेंगे और एक डिस्प्ले को लगा के इसका लाइट आते हैं कि नहीं ये भी दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, इसमें 35.6 वोल्ट आ चुका है, आप देख सकते हैं। और इसमें 1.5 वोल्ट जो पावर सप्लाई से दिए थे, और यहाँ पर 35.6 वोल्ट आ चुका है। और इनपुट में कितना आया है दोस्तों, ये देखिए, ये बैटरी से इनपुट हो रहा है 3.6 वोल्ट और आउटपुट हो रहा है 35.6 वोल्ट।
दोस्तों इस चार कंपोनेंट से आप इस तरह से आप हाई वोल्टेज कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर एक डिस्प्ले को लगा के चेक करके दिखाऊंगा दोस्तों। मैं दो दो वायर इसमें ऑलरेडी जंपर करके रखा हूँ। एक एक वायर को सीधा ग्राउंड पे लगा दूंगा दोस्तों, और दूसरे वायर को जिन जी हाँ जहाँ पे आउटपुट होता है वहीं पे लगाऊंगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों मैं कहाँ कहाँ लगाया। रेक्टिफायर डायोड की डायोड से प्लस का लाइन लिया और ग्राउंड को ग्राउंड से लिया। दोस्तों ये एलसीडी का जो एलईडी बल्ब लगा हुआ है ये 3.7 में नहीं जलेंगे दोस्तों, क्योंकि ये सीरीज किया हुआ है। इसको जलाने के लिए 35 वोल्ट से ऊपर होना चाहिए। इस एलसीडी को पूरा पूरी एलईडी बल्ब को जलाने के लिए 37 वोल्ट तक होना, thirty six, thirty point, sorry, thirty volt होना ज़रूरी है। ये 35 वोल्ट है दोस्तों। अब मैं ऑन करता हूँ पावर सप्लाई को। ये देखिए इसमें लाइट पूरा आ चुका है दोस्तों, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों फुल वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank You For Watching दोस्तों, थैंक यू।